नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study exam academy में। आज 30 अक्टूबर 2020 करंट अफेयर से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको मैं हल करवाने की कोशिश करूंगा भैया। उम्मीद करता हूं सारे क्वेश्चन आपको पीछे के मैंने जो समझाए थे वो आपको समझ आ रहे होंगे, आपके लिए कुछ ना कुछ हेल्प हो रही होगी, आपको कुछ ना कुछ ज्ञान या अपने नॉलेज में बढ़ोतरी कर पा रहे होंगे। चलिए मित्रों, आज का मैं सेशन शुरू करता हूं। उससे पहले बता दूं, यदि जिसने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें डेली न्यू नोटिफिकेशन मिलता रहे, करंट जीके का भी और बाकी अदर जो क्लासें भी, जैसे महिला बाल विकास, सारी क्लासें भी आपको मिलती रहे। चलिए मित्रों, आज का शुरू करता हूँ सेशन। हाल ही में किस देश की संसद ने बीसवां संविधान संशोधन पारित किया है? भैया क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है, अपन दूसरे देश के संविधान संशोधन क्यों पूछ पाते हैं या क्यों कर पाते हैं? सीधा सीधा एग्जाम में आता है, हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनमें जो भी घटनाएं होती है इंपॉर्टेंट, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है क्योंकि उनसे क्वेश्चन आने की प्रबल संभावनाएं रहती है। तो बीसवां संविधान संशोधन हाल ही में श्रीलंका ने पारित किया है भैया, श्रीलंका ने पारित किया है। इस संविधान संशोधन में क्या है भैया, जैसे इसमें क्या किया जाएगा, जो संसद की शक्तियां हैं उनको घटाकर राष्ट्रपति की शक्तियों को बढ़ाया जाएगा। इस संविधान संशोधन के तहत क्या किया जाएगा, पुनः बोल रहा हूं, संसद की शक्तियों को घटाकर राष्ट्रपति की शक्तियों को बढ़ाया जाएगा। तो अभी वर्तमान में श्रीलंका की बात आई है तो श्रीलंका के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? महिंद्रा राजपक्षे वहां का वर्तमान प्रधानमंत्री है। जबकि वहां के वर्तमान राष्ट्रपति पूछे तो गोटाबया राजपक्षे वहां के वर्तमान राष्ट्रपति है। और मैंने इसका बता ही दिया, बीसवां संविधान संशोधन पारित हुआ है जिसमें संसद की शक्तियों को घटाकर राष्ट्रपति की शक्तियों को बढ़ोतरी की जाएगी। श्रीलंका की राजधानी जयवर्धनपुरम कोट्टे, ये उसकी नई राजधानी है, पुरानी राजधानी कोलंबो थी। चलिए मित्रों, उम्मीद करता हूं पूरा का पूरा क्वेश्चन आपको समझ आ रहा होगा। मैं आपसे पहले ही कह चुका हूं, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो आपको इसको लाइक करना है और अपने दोस्तों में शेयर करना है जिसको काफ़ी लोगों को इससे फायदा हो पाए। चलिए मित्रों, अगला क्वेश्चन लेता हूं मैं। सेकंड क्वेश्चन, इस पे स्टार लगा ले, सारे लोग इस क्वेश्चन पे स्टार लगा लेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। कौन सा? Second question. चलिए मित्रों, सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में लुइस अर्से केटाकोरा को किस देश का राष्ट्रपति नियुक्त किया है? भैया क्यों इंपॉर्टेंट बनता है अभी बताता हूं। वो बोलीविया के राष्ट्रपति बने। कौन भैया? बोलीविया के राष्ट्रपति बनाया गया है लुइस अर्से केटाकोरा को। ये बोलीविया का है कहाँ भैया? ये दक्षिण अमेरिकी देश है। बोलीविया कहाँ है? दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में एक देश है बोलीविया, जिसकी राजधानी ला पाज। ये ला पाज नाम इसलिए लिख रहा हूं, अभी इसका कारण बताता हूं भैया। ला पाज क्वेश्चन सीधा सीधा अपने एग्जाम में आता है, सबसे ऊंची राजधानी कौन सी है? तो लापाज विश्व की सबसे ऊंची राजधानी है। पुनः बोल रहा हूं, क्वेश्चन आता है विश्व की सबसे ऊंची राजधानी कौन सी है, तो आपको आंसर आंसर रखना है लापाज, जो कि बोलिविया देश की राजधानी है।
और यह दक्षिण अमेरिकी देश है। चलिए उम्मीद करता हूं ये बात भी आपको कंठस्थ हुई होगी। और लुइस अर्से केटागोरा को बोलीविया का क्या बनाया गया भैया? राष्ट्रपति बनाया गया। हाल ही में एक देश का राष्ट्रपति और बने हैं सेशल्स के। सारे लोग वीडियो को पॉज करेंगे और सेशल्स के जो राष्ट्रपति बने उनका कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। जो आज नए जुड़े हैं उनके लिए मैं बता दूं, बेवेल राम कलावन, बेवेल राम कलावन को सेशल्स का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। सेशल्स एक हिंद महासागरीय देश है जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट, अफ्रीका महाद्वीप में आता है। चलिए मित्रों, मैंने कहा हिंद महासागर का है, लेकिन महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप है। ये बात आप जरूर ध्यान रखना। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अमेरिका के, इस क्वेश्चन पे सारे लोग स्टार लगा लेंगे, इस क्वेश्चन को पूर्णतः समझेंगे ध्यानपूर्वक और इस पे स्टार लगा के रखेंगे। क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किसे बनाया गया है? तो मैंने अभी कुछ दिनों पहले, लगभग 10 से 12 दिन पहले एक क्वेश्चन करवाया था, वो भी आपको बताता हूं और इसके बारे में भी बताता हूं। तो अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के नए न्यायाधीश एमी कोनी बेरेट को बनाया गया है। ये महिला है भैया, कौन है? महिला है। और ये अमेरिका की 115वीं न्यायाधीश है। कौन सी? 115वीं न्यायाधीश। पुनः बोल रहा हूं, एमी कोनी बेरेट महिला न्यायाधीश है जो कि अमेरिका की 115वीं न्यायाधीश है। अभी मैंने क्वेश्चन करवाया था कि हाल ही में रूड बटेर गिन्सबर्ग का निधन हुआ है। रूड बटेर गिन्सबर्ग का निधन हुआ है, ये पहला ऑप्शन। ये निधन हुआ है, ये कौन थी? तो आपको याद रखना अमेरिका की न्यायाधीश थी। और ये एमी इन्हीं का स्थान लेगी। एमी किन का स्थान लेगी? एमी रूड बटेर जिन्सबर्ग का स्थान लेगी, जो कि वहां की वर्तमान कौन थी? न्यायाधीश थे, जिनका निधन हो चुका है। होता क्या है अमेरिका में, कुल अमेरिका के उच्च न्यायालय में, सॉरी सर्वोच्च न्यायालय में 9 न्यायाधीश होते हैं। कितने न्यायाधीश? 9 न्यायाधीश। और ने एक बार जो भी 9 न्यायाधीशों में नाम बन जाए उसके बाद वो न्यायाधीश मरते दम तक न्यायाधीश रहता है। ये एक अलग रूल है भैया। यहाँ होता क्या है, कुल न्यायाधीश 9 है जो कि जीवन पर्यंत न्यायाधीश रहते हैं। एक बार न्यायाधीश बन गए उसके बाद वो जीवन पर्यंत न्यायाधीश बनेंगे। होता क्या है, जब न्यायाधीश बनाया जाता है अमेरिका में तो वहां का एक उच्च सदन है, जैसे अपना राज्यसभा है, वहां का है भैया सीनेट। कौन है? सीनेट। ये सीनेट वहां का उच्च सदन है। इस सीनेट में कुल 100 सांसद या 100 सदस्य है। कितने सदस्य है? 100 सदस्य, जिसमें से 52 सदस्य एमी कोनी बेरेट को न्यायाधीश बनाने के पक्ष में गिरे हैं। कितने? 52 सदस्य। उम्मीद करता हूं प्रत्येक बात आपको समझ आई होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो भैया लाइक करते रहें और अपने दोस्तों में शेयर करते रहें।
इस क्वेश्चन पे भी भैया स्टार लगा ले, सीधा सीधा छपेगा क्वेश्चन, आपको आंसर रख लेना है। हाल ही में रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020 किसे नवाजा गया है? रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड भैया जावेद अख्तर को दिया गया है। किसे दिया गया है? जावेद अख्तर। ये क्या करते हैं? ये फिल्म की जो कहानी होती है वो लिखते हैं। कौन? जावेद अख्तर। आपने एक जरूर मूवी देखी होगी दोस्तों, उसका नाम मैं बता रहा हूँ, वो कालिया वाली है ना मूवी, मैं नाम भूल रहा हूँ दोस्तों, बहुत शोले, शोले मूवी। कौन सी मूवी? शोले मूवी की कहानी इन्होंने ही लिखी थी, जावेद अख्तर और सलीम खान ने, इनने मिलकर शोले फिल्म की कहानी लिखी थी। तो जावेद अख्तर एक कहानी राइटर है जिन्हें रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020 से नवाजा गया है और ये पहले भारतीय हैं जिन्हें ये अवार्ड दिया जाएगा। ये पहले भारतीय हैं जिन्हें ये अवार्ड दिया जाएगा। ये अवार्ड किन्हें दिया जाता है? तो जो धर्मनिरपेक्ष अभिव्यक्ति के लिए दिया जाता है, जो धर्मनिरपेक्ष अभिव्यक्ति के लिए अच्छा करे उसे ये अवार्ड दिया जाता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन समझ आएगा। रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020 किसे दिया गया? जावेद अख्तर। जावेद अख्तर, बार बार इस लाइन को बोलें और रट लें, अपने दिमाग में छाप लें, क्वेश्चन सीधा सीधा छप जाएगा आपके एग्जाम में। चले मित्रों फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है? तो भैया वो देश है जापान। जापान ने 2050 तक शून्य कार्बन यानी बिल्कुल कार्बन का उत्सर्जन नहीं होगा, जिससे क्या होगा? पर्यावरण प्रदूषण नहीं होगा, इसके कारण उन्होंने ये लक्ष्य रखा है। तो जापान की बात आई है, जापान की राजधानी टोक्यो। बताओ टोक्यो में कौन से ओलंपिक होने हैं भैया? आपको ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। टोक्यो ओलंपिक 2020 में होने वाले थे, लेकिन उन्हें 2021 के लिए स्थगित कर दिया गया है। शीतकालीन या ग्रीष्मकालीन? तो आप नोट करें ग्रीष्मकालीन, बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहां होने थे? टोक्यो में, जिन्हें क्या कर दिया गया? 2021 तक स्थगित कर दिया गया है। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं, सीधा सीधा छप जाएगा। बत्तीसवां ओलंपिक कहां होना है? टोक्यो। सारे लोग नोट कर लेंगे इस बात को। जापान की मुद्रा पूछे तो येन, देखें मुद्रा अलग है, इसके कारण इंपॉर्टेंट बनता है, येन मुद्रा है यहाँ की। यहाँ के वर्तमान प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा, पुनः नाम लिख लेता हूं मैं, योशो हिंडे, योशिहिदे सुगा यहाँ के वर्तमान प्रधानमंत्री है। ये किन की जगह लेंगे भैया? ये उन शिंजो आबे की जगह लेंगे। किन की जगह लेंगे? शिंजो आबे की जगह। और शिंजो आबे सर्वाधिक समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं भैया। शिंजो आबे सर्वाधिक समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति है, ये भी बात नोट करके रखें। चलिए मित्रों, मैंने ये कार्बन वाला क्वेश्चन करवाया, मेरे को एक क्वेश्चन याद आ रहा है। भारत ने, देखें छाप लें इस लाइन को, पूरी लाइन बोल रहा हूं, पूरी लाइन को छाप लें अपने दिमाग में, तीन चार क्वेश्चन बन जाएंगे उस लाइन में से। भारत ने नीदरलैंड के साथ समझौता कर Decarbonisation and energy transition agenda समझौता किया है। पुनः लाइन बोल रहा हूं, भारत ने नीदरलैंड के साथ decarbonisation and energy transition agenda समझौता किया है। इस समझौते के तहत होगा क्या? इसके तहत लक्ष्य रखा गया है कि कार्बन मुक्त भारत हो, कार्बन का उत्सर्जन नहीं हो, इसका लक्ष्य ये रखा गया है। आप तो ये याद रखें किस देश के साथ समझौता किया है भैया, नीदरलैंड। ये नोट कर लेना आप, नीदरलैंड के साथ समझौता किया है डीकार्बोनाइजेशन के लिए, कार्बन की खत्म करने के लिए ये नीदरलैंड के साथ भारत ने समझौता किया है। नीदरलैंड से जुड़ा हुआ अभी मैंने क्वेश्चन बताया था दो दिन पहले, उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है आपको। चलिए मित्रों, सिक्स नंबर क्वेश्चन, हाल ही में प्लास्टिक प्रीमियर लीग कहां से शुरू हुई है? प्लास्टिक प्रीमियर लीग भैया इंदौर से शुरू हुई है। ये आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग के सिद्धांत पर शुरू हुई है भैया, आईपीएल के सिद्धांत पर। अभी आईपीएल कहां हो रहा है भैया? आईपीएल का तेरहवां संस्करण यूएई संयुक्त अरब अमीरात में हो रहा है, ये भी बात नोट कर लें। तो प्लास्टिक प्रीमियर लीग में होगा क्या? चार टीमें बनाई जाएगी। इसमें कितनी टीमें बनाई जाएगी? चार टीमें बनाई जाएगी, जो क्या करेगी? प्लास्टिक को कलेक्ट करेगी, प्लास्टिक को अपने संग्रहण करेगी। क्या करेगी? प्लास्टिक को संग्रहण करेगी। ये कितने दिन चलेगी भैया? 45 दिन ये लीग चलेगी। कितने दिन? 45 डेज। इसमें होगा क्या, यदि एक टन कचरा किसी ने कलेक्ट किया तो उसे दस रुपए मिलेंगे। एक टन कचरा कलेक्ट करने पर उसे दस रुपए मिलेंगे। आप तो ये याद रखें, प्लास्टिक प्रीमियर लीग कहां से शुरू हुई है? तो इंदौर से। इंदौर से आपको क्वेश्चन आना चाहिए कि अभी हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे दिया गया है? तो इंदौर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है, जो लगातार चार साल से भारत का सबसे स्वच्छ शहर है भैया। ये भी बात नोट कर लेनी है। दो नंबर सूरत को दिया गया है, ये भी बात नोट कर लेनी है। यहाँ मैंने दो तीन क्वेश्चन बता दिए हैं, सारे लोग प्रत्येक क्वेश्चन को नोट करते चलेंगे। चलिए seventh number question, F I F S, सुने आप, एफ आई एफ एस ये एक संस्था है भैया, इसका नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? पहले इसका फुल फॉर्म लिखे आप, federation of Indian fantasy sports. पुनः बोल रहा हूं, fantasy, federation of Indian fantasy sports. पुनः बोल रहा हूं, federation of Indian fantasy sports ये संस्था है। इस संस्था का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है, क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है अभी बताता हूं मैं। इसका नया अध्यक्ष विमल जुल्का को बनाया गया है। किसे बनाया गया है? विमल जुल्का को। आपने विमल जुल्का का नाम जरूर सुना होगा दोस्तों, क्योंकि भारत के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त, मैं पुनः नाम बोल रहा हूं, मुख्य सूचना आयुक्त। क्वेश्चन क्वेश्चन आएगा सीधा सीधा, भारत के वर्तमान मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो विमल जुल्का। नंबर भी याद रखें, ये दसवें नंबर के हैं। कौन से? टेंथ नंबर के मुख्य सूचना आयुक्त है। मैंने यहां जानकारी दे दी है भैया, मुख्य सूचना आयुक्त विमल जुल्का है, जो कि भारत के दसवें सूचना आयुक्त है, मुख्य सूचना आयुक्त है। चलिए मित्रों, यहाँ ऑप्शन में सुनील अरोड़ा लिखा है भैया, भारत के वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त। मैं पुनः बोल रहा हूं, चारों के चारों आप नोट कर लेंगे ये ऑप्शन, ऐसे ऑप्शन रखे हैं जो सीधा छपेगा आपके एग्जाम में। पुनः बोल रहा हूं मैं, सुनील अरोड़ा भारत के मुख्य सॉरी निर्वाचन आयोग है। कौन है? मुख्य निर्वाचन आयुक्त। और मुख्य सूचना आयुक्त विमल जुल्का दसवें नंबर के। संजय कोठारी भारत के वर्तमान सतर्कता आयुक्त। कौन भैया? सतर्कता आयुक्त। अभी मैंने सतर्कता आयुक्त के बारे में एक क्वेश्चन करवाया, उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख देना है। गिरीश चंद्र मुर्मू, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के वर्तमान केग है भैया, केग सी ए जी, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक। कौन है भैया? नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक। आर्टिकल 148 में इसका उल्लेख है, आर्टिकल 148 में इसका उल्लेख है। मैंने क्यों कहा कि ये इंपॉर्टेंट है? क्योंकि गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल भी रह चुके हैं। नाम नोट कर लें, पहले उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू, जबकि वर्तमान में दूसरे जो उपराज्यपाल है वो है मनोज सिन्हा। प्रत्येक बात नोट कर लें, ये क्वेश्चन में मैंने बहुत सारी जानकारी दी आपको। उम्मीद करता हूं जो दोस्त प्रत्येक नोट करता चल रहा होगा उसको काफी फायदा हो रहा होगा। चलिए मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार देश के सबसे भरोसेमंद मानव ब्रांड के रूप में कौन उभरे? तो देश के सबसे भरोसेमंद मानव ब्रांड अमिताभ बच्चन उभरे भैया। कौन है? अमिताभ बच्चन। अभी हाल ही में एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम हुआ था भैया 12 अक्टूबर, मैं डेट भी बता रहा हूं आपको, 12 अक्टूबर। 12 अक्टूबर सीएचएसएल के एग्जाम में पहली शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था, 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया है? नोट कर लें, 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार अमिताभ बच्चन को दिया गया है। ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है। 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? तो अमिताभ बच्चन को दिया गया। ये बात सारे लोग अपने नोटबुक में नोट कर लेंगे, मैं तो कहता हूं दिमाग में नोट कर लेंगे। चलिए मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा बस्ती कोटड़ा बादली पुरातत्व स्थल कहाँ स्थित है? क्यों चर्चा में रहा, बाद में बात करूंगा। क्वेश्चन का आंसर लिखे, गुजरात में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात में। यहां भैया क्यों चर्चा में रहा? तो भारत और कनाडा, भारत और कनाडा ने मिलकर यहां एक परीक्षण किया है जिसमें पाया है कि डेयरी उत्पादन का अवशेष मिले हैं। किसके? डेयरी उत्पादन के। डेयरी उत्पादन के अवशेष कहां से मिले हैं? तो बस्ती कोटड़ा बादली पुरातत्व स्थल से मिले हैं जो कि गुजरात में स्थित है। और इस जो ये परीक्षण किया गया उस परीक्षण का नाम लिखे आप, स्टेबल आइसोटोप्स पद्धति।
स्टेबल आइसोटोप्स पद्धति के अनुसार भारत तथा कनाडा ने मिलकर बस्ती कोटड़ा बादली पुरातत्व स्थल में डेयरी उत्पादन के अवशेष खोजे। सीधा सीधा क्वेश्चन छपेगा, डेयरी उत्पादन के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो बस्ती कोटड़ा बादली पुरातत्व स्थल। राज्य का नाम भी जरूर याद रखें आप, गुजरात। ये बात बार बार बोल रहा हूं, इसलिए बार बार अपने दिमाग में सेट करते चलें इसको। चलिए मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूं, टेंथ नंबर क्वेश्चन। उम्मीद करता हूं गुजरात के बारे में सारे लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, क्योंकि गुजरात के बारे में मैंने बार बार बता दिया है, उसकी राजधानी गांधीनगर, सीएम विजय रूपाणी। तो आपको प्रत्येक बात अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देनी है। कल मैं या अगली बार जब भी गुजरात का नाम आएगा मैं आपको पूरी डिटेल में गुजरात के बारे में जरूर बताऊंगा। चलिए मित्रों इस क्वेश्चन पे भी लगा लें स्टार। हाल ही में भोग योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? भोग योजना बी एच ओ जी, भोग योजना किस राज्य द्वारा? तो उत्तर प्रदेश द्वारा शुरू की गई है। इसमें होगा क्या? इसमें होगा भैया जो, जो मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारा, इनके बाहर जो प्रसाद दिया जाता है या मिठाई दी जाती है, उस प्रसाद या मिठाई का चेकअप होगा। क्या होगा? उसकी चेकिंग होगी, और यदि वह मिठाई और प्रसाद अच्छा है तो उन्हें जो दुकानदार है उसे सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि आप ये प्रसाद बेच सकते हैं। समझ पा रहे हैं मेरी बात? इसमें होगा क्या, जो गुरुद्वारे, मस्जिद, मस्जिद में या मंदिर में जो प्रसाद मिलता है उसका चेकअप होगा कि क्या प्रसाद अच्छा मिल रहा है या नहीं। इसके लिए यदि अच्छा मिल रहा है तो उससे दुकानदार को सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जिसके बाद वो उस प्रसाद को बेच पाएगा। उम्मीद करता हूं भोग योजना समझ में आई होगी। आप तो याद रखें उत्तर प्रदेश में इसकी फुल फॉर्म बहुत याद रहे भैया, फुल फॉर्म जरूर याद रखें। इसकी मैं फुल फॉर्म नीचे लिख पा रहा हूं, आप इसको नोट करते चलें। इसकी फुल फॉर्म है भैया blissful, B L I double S F U L, blissful hygienic, H Y G I E N I C. पुनः नाम देखा, मैं एक एक वर्ड इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये छप जाएगी, आपको पता ही नहीं चलेगा। Blissful hygienic offering, O double F E R I N G, of G O D God. पुनः बोल देता हूं, blissful hygienic offering of God. इसकी फुल फॉर्म बार बार मैं बोल रहा हूं, लिखी है मैंने क्योंकि इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम के लिए। चलिए मित्रों, उम्मीद करता हूं मैंने 10 क्वेश्चन आपको हल करवाए, दसों के 10 क्वेश्चन आप समझ पाए होंगे, अच्छे से अपने दिमाग में फिट कर पाए होंगे, ये मेरी उम्मीद है। यदि आपको फिर भी कोई भी कंफ्यूजेबल रहे तो आपको कमेंट बॉक्स भर देना है, उसको मैं आराम से देख के आपको दूसरे दिन जरूर हल करवा दूंगा। भैया विनायक जो नाम से व्यक्ति है, विवेक नाम से, वो जरूर अपने सिलेक्शन के पास जा रहा है। मैं बाकी से उम्मीद करूंगा जो भी मैंने टास्क दिया जा रहा है, जिसे मैंने कहा ना ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वो जरूर करें।
मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जितनी बार कमेंट करेंगे उतनी बार आपके दिमाग में वो चीज़ स्थायी होती चली जाएगी, आप पकड़ ही नहीं पाएंगे कि आपका सिलेक्शन कब हो गया। लेकिन आपको भैया मेहनत तो करनी होगी। जिसको सिलेक्शन चाहिए वो मेहनत जरूर करेगा, जिसको नहीं चाहिए वो मजे करे भैया। चलिए मित्रों, आज का सेशन यहीं समाप्त करता हूं। आप इस चैनल को देख पाए, इस वीडियो को देख पाए, इसके लिए आपको धन्यवाद। यदि आपको अच्छा लगा तो आप लाइक करें और शेयर करें। चलिए मित्रों, धन्यवाद और लास्ट में जय हिंद, जय भारत।